जेके न्यूज़ पॉइंट आपके साथ जुड़ चुका है। एक बेहद ही दुखद खबर जो कश्मीर से सामने आ रही है। आपको बता दें, BJP Activist Abdul Hamid Najar, जो कि एससी एसटी मोर्चा, ओबीसी मोर्चा के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट थे, कल सुबह जब वो मॉर्निंग वॉक पर निकले उन पर अटैक किया गया, वो गोलियों का निशाना बने। उसके बाद उन्हें गंभीर स्थिति में अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पर आज जख्मों के ताव ना सहते हुए उन्होंने दम तोड़ दिया है। अब्दुल हामिद नाजर की मौत हो गई है और बेहद ही दुखद समाचार घाटी से सामने आ रहा है। आपको बता दें, अब्दुल हामिद नाजर जो कि बीजेपी एक्टिविस्ट थे, ओबीसी एससी एसटी मोर्चा के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी थे। सुबह जब वो मॉर्निंग वॉक पर निकले थे तब उन पर हमला किया गया और उसके बाद वो गोलियों का निशाना जिस तरह से हुए, उसके बाद उन्हें अस्पताल पहुंचाया गया इलाज के लिए। पर आज सुबह एक दुखद समाचार सामने आ रहा है कि अब्दुल हामिद नाजर अब नहीं रहे। उन्होंने जख्मों के ताव ना सहते हुए अस्पताल में दम तोड़ दिया। आपको बता दें कि ये तीसरी बार है घाटी में 60 घंटों में तीसरा हमला हुआ है ये बीजेपी कार्यकर्ता पर। इससे पहले साउथ कश्मीर के काजीकुंड में एक बार पंच को निशाना बनाया गया, एक बार सरपंच को गोलियों का निशाना बनाया गया और तीसरी बार अब बडगाम में जिस तरह से अब्दुल हामिद नाजर को निशाना बनाया गया था और अब उन्होंने दम तोड़ दिया है। और जिस तरह से हमने देखा कल जब बडगाम का ये जो वाक़या सामने आया, जो हमला हुआ अब्दुल नाजर पर, उसके बाद सात रेजिग्नेशंस घाटी से सामने आए हैं बीजेपी पार्टी से। आपको बता दें, चार बडगाम से रेजिग्नेशन सामने आए, उसके बाद एक सोपोर से सामने आया, एक बांडीपुरा से और एक लंगेट से सामने आया। एक ही दिन में सात बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने बीजेपी पार्टी से रिजाइन कर दिया और लगातार जो सिचुएशन है बेहद ही चिंताजनक है, जो लगातार पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स को निशाना बनाया जा रहा है, पॉलिटिकल किलिंग्स जो कश्मीर में हो रही हैं और साथ ही सिक्योरिटी की जिस तरह से बात की जाती है तो सिक्योरिटी देने की, उस पर विचार करने की भी ज़रूरत है। जिस तरह से कल जनरल सेक्रेटरी जम्मू कश्मीर अशोक कौल ने लेटर लिखा जेपी नड्डा को और उन्होंने उसमें उस लेटर में लिखा कि हमारे पास फंड्स की कमी है, जल्द से जल्द जो कार्यकर्ता हैं घाटी में उन्हें सिक्योरिटी फरहाम की जाए। पर एक बेहद ही दुखद खबर, दुखद समाचार आज सुबह सामने आया कि अब्दुल अब्दुल नाजर अब नहीं रहे, उनकी मौत हो गई है। अस्पताल में उन्होंने जख्मों के ताव ना सहते हुए दम तोड़ दिया है। देखते रहे जेके न्यूज़ पॉइंट। नमस्कार।